स्वागत है आपका wash club Seraikella के एक और वीडियो में और इस वीडियो में हम करने वाले हैं jpt के इस PRESSURE WASHER की ऑयलिंग चेंज। इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी स्क्रू ड्राइवर की, एक आठ नंबर के एलन की की और एक लंबे वाली स्क्रू ड्राइवर की। तो चलिए शुरू करते हैं। इस PRESSURE WASHER को खोलना काफ़ी आसान है, पर अगर आपको आइडिया नहीं है कि इसे कैसे खोलते हैं तो वीडियो के लास्ट में जब हम इसे फिट करेंगे आपको उसे देखकर अंदाज़ा हो जाएगा कि इसे कैसे खोलते हैं। इस PRESSURE WASHER में जो इनलेट पाइप होता है उस तरफ आपको ये नट मिलेगा। इसे ही हमें खोलना है क्योंकि इसके अंदर ही हम ल्यूब्रिकेंट को डालेंगे। machine को इस्तेमाल करने वाले काफ़ी लोगों को पहले से ये पता नहीं होता है कि इसमें ल्यूब्रिकेशन की भी ज़रूरत पड़ती है, इसकी वजह से ये पंप कभी-कभी सीज़ भी हो जाता है। जैसा कि आप देख सकते हो इसे आठ नंबर की एलन की की मदद से खोला जा रहा है। एक बार नट लूज़ हो जाए उसके बाद आप इसे आसानी से खोल सकते हैं। जब नट खुल जाएगा तो इसके अंदर से यूज्ड मोबिल लीक होगा, जिसका आपको ध्यान रखना है। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये काफ़ी हद तक यूज्ड हो चुका है और पूरा काला पड़ चुका है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इसमें ल्यूब्रिकेशन कितना इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। इस पंप को हमें कुछ देर छोड़ना होगा ताकि पुराना मोबिल पूरी तरह निकल जाए। एक बार मोबिल निकल जाए उसके बाद हम कुछ न्यू ल्यूब्रिकेंट डालेंगे। आप कोई सा भी ल्यूब्रिकेंट प्रेफर कर सकते हो। हमें एक सिरिंज की भी ज़रूरत पड़ेगी ताकि आसानी से हम इसे अंदर इंजेक्ट कर पाएँ, क्योंकि इसका पाइप बहुत पतला होता है। सिरिंज का यूज़ करने से आपको यहाँ अमाउंट का भी लगभग लगभग अंदाज़ा हो जाता है कि इसमें कितने ल्यूब्रिकेंट की ज़रूरत पड़ती है। जैसा कि वीडियो में दिखाया गया बिल्कुल उसी तरह से आप सिरिंज को लें और उसे अंदर इंजेक्ट कर दें। आपको ये प्रोसेस दो से तीन या चार बार भी दोहराना पड़ सकता है। ये बात आपकी सिरिंज की मोटाई पर डिपेंड करती है। एक बार जब आपने पूरी तरह ल्यूब्रिकेंट भर दिया उसके बाद उस नट को बिल्कुल अच्छे से टाइट करके लगा दें, वरना वो बाद में स्पिल हो सकता है।
अब बारी आती है machine को वापस से फिट करने की। आप वीडियो में देखकर समझना कि किस तरह से फिट किया जाता है। यहाँ मैं सजेस्ट करूँगा कि पहले आप बेस वाले नट को टाइट करें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो ऊपर वाले नट के अलाइनमेंट्स बिगड़ने के चांसेस रहते हैं। इसलिए पहले आप बेस के नट को टाइट कर लें, उसके बाद ऊपर में जो तीन नट होते हैं हैंडल पे, आप उसे टाइट करें। अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अब जब पूरी तरह सारे नट टाइट हो जाएंगे तो आपका machine फिर से यूज़ करने के लिए रेडी है।
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely?